तो I think we are live now and है ना अभी हम स्टार्ट कर सकते हैं। तो मैं आपको जो भी R T P M T P दो एम टी पी का सीरीज़ है मई 2023 में एंड लाइव है ना अभी हम, एक बार मुझे फटाफट से कमेंट करके बता देना सब कुछ परफेक्ट है, लाइव है या नहीं है, सब कुछ परफेक्ट है ना, वॉइस वगैरह सब कुछ परफेक्ट है तो फटाफट से बता दीजिए मुझे, फिर हम स्टार्ट करते हैं फटाफट से। डन, परफेक्ट है सब कुछ? एक बार मुझे बता दो हम लाइव है ना, क्लियर है, ऑल गुड? चलो तो हम स्टार्ट कर सकते हैं अभी, ठीक है, परफेक्ट है। चलिए हम स्टार्ट करते हैं। तो अभी मैं आपको क्या कराऊंगा, अ, कुछ कुछ सात आठ क्वेश्चन है जो टोटली नए हैं, थोड़े डिफरेंट है, जो एसएम वगैरह में क्वेश्चंस नहीं है, वो सारे क्वेश्चंस अभी हम, अ, कर लेंगे, ठीक है, फटाफट से। और जो एसएम में ऑलरेडी क्वेश्चंस है वो करने की ज़रूरत नहीं है, और मुझे जो लगा इंपॉर्टेंट है तो मैंने करीबन आठ से नौ क्वेश्चंस मैंने सेलेक्ट किए, वो सारे क्वेश्चंस मैं आपको फटाफट से करा दूंगा। चलो भोले बाबा का नाम लेके स्टार्ट करते हैं अभी हम। सबसे पहले मैं आपको कराऊंगा एमटीपी का, आरटीपी का एक ही क्वेश्चन मुझे कराना, बाकी सारे सिमिलर क्वेश्चन से बुक वाले कराने की कोई आवश्यकता नहीं है। एक क्वेश्चन आरटीपी का जो लास्ट में कराऊंगा, एक एमटीपी का एक क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा सकता है, पहले भी पूछा गया एक बार 2021 की बात है, एक्सटर्नल फंड रिक्वायरमेंट का क्वेश्चन ये पूछा गया है, तो पहले ये करवा देता हूँ। अच्छे अच्छे क्वेश्चन जो है पहले, अ, करवा देता हूँ जो मुझे लगता है एग्जाम में पूछे जाएंगे, पूछे जा सकते हैं। देखिए यहाँ पर एम एस सेंट्रल लिमिटेड का एक बैलेंस शीट दिया हुआ है और बता दिया सेल्स जो है ना वो 600 लाख करंट ईयर का सेल्स फॉर द ईयर 600 लाख का है। अब बोला गया कि sales are expected to grow by 20% during the year, यानी आगे जाके सेल्स जो है वो 20% से ग्रो करेगी, हमें ऐसा बोला। तो आपको याद होगा Security Valuation के अंदर हम क्या करते थे, जब free cash flow for the firm निकालते थे तो हमने देखा था in case of growth firm, no growth firm में तो यूजुअली क्या होता था, वर्किंग कैपिटल चेंजेस नहीं होता था, कैपिटल, अ, एक्सपेंडिचर की भी रिक्वायरमेंट नहीं पड़ती थी, कैपिटल एक्सपेंडिचर हमारे मशीन वगैरह में खर्चा करने की रिक्वायरमेंट नहीं पड़ती थी। बट अगर आपका ग्रोथ फेज होता है तो ऐसा सिचुएशन में हमारा एडिशनल कैपिटल एक्सपेंडिचर भी लगता है, इसके अलावा वर्किंग कैपिटल चेंजेस का भी खर्चा होता है। तो यहाँ पर इन्होंने एज्यूम किया कि अगर हमारा सेल्स बढ़ेगा 20% से तो कॉरेस्पॉन्डिंगली हमारा जो वर्किंग कैपिटल है और जो हमारा फिक्स एसेट है वो भी 20% से बढ़ेगा। वर्किंग कैपिटल और फिक्स एसेट्स, जैसे फिक्स एसेट को हम कैपिटल एक्सपेंडिचर की तरह समझ सकते हैं, बाकी सारे current assets, current liability, current assets and current liability जो हो जाएंगे वो वर्किंग कैपिटल की तरह हो जाएंगे। तो देखिए मैंने ये किया, आपका फिक्स एसेट जो वो 600 की जगह 720 हो जाएगा, इन्वेंट्री जो है 500 की जगह 600 हो जाएगा, सभी को 20% से बढ़ा दिया गया है। रिसीवेबल्स 240 की जगह 288 हो जाएगा, कैश जो है वो 60 की जगह 72 हो जाएगा, और ये आपका क्या होगा, ये आपका वर्किंग कैपिटल का हिस्सा ही होता है। यानी फिक्स एसेट आपका कैपिटल एक्सपेंडिचर जैसा समझ लो, ये सारे वर्किंग कैपिटल के हिस्से होते हैं, ये भी वर्किंग कैपिटल का हिस्सा होता है। तो सिर्फ ये ये जो वर्किंग कैपिटल का पार्ट बनता है ये भी मैंने 20% से बढ़ा दिया, ये भी 240 हो गया। तो अल्टीमेटली हमें ये देखना है कि नेट एसेट्स हमारा कितने से बढ़ेगा। आप देख लो, तो यहाँ पर आप देखो टोटल 400 का एसेट्स है और इधर 200 का वर्किंग कैपिटल का पार्ट होगा, 200 का लाइबिलिटी, यानी 1200 से नेट एसेट्स आप बढ़ाओगे तो 1200 से अगर आप नेट एसेट्स बढ़ाओगे, ये हमें पता चल रहा है अभी। तो आप मेरी बात सुनो, यहाँ पर ध्यान देना एकदम अच्छे से। तो आपका रुक जाओ, 1200 नहीं, मैंने गलती बोल दिया, 1200 का जो नेट एसेट्स में आपका 20% का इंक्रीमेंट हो रहा है, कर लेते ना। ये देखो सर 600 720 हो गया, यानी 120 से बढ़ेगा, इधर 100 से बढ़ रहा है, इधर 48 से बढ़ रहा है, इधर 12 से बढ़ रहा है, और इधर आप 40 माइनस कर दो, 40 से घट रहा है। तो नेट एसेट्स देखा जाए तो हमारा 240 से बढ़ रहा है, हमें ये पता चला। और ये हम ऐसे भी निकाल सकते थे, सीधा हम ये कहते हैं कि देखो 1400 का एसेट्स है, फिक्स एसेट्स और वर्किंग कैपिटल का एसेट का पार्ट, और ये सिर्फ ले लेना वर्किंग कैपिटल का जो पार्ट होगा 200, यानी ट्वेल्व हंड्रेड का एसेट्स है। ये अगर 20% से बढ़ेगा तो मतलब 240 से बढ़ेगा। और आप इंडिविजुअली भी चेक करोगे तो आपको पता चलेगा कि 240 से नेट एसेट्स बढ़ना चाहिए, यानी इंक्रीज इन नेट एसेट्स होगा 240 का। तो डेट मीन्स व्हाट, अगर नेट एसेट्स को आपको इंक्रीज करना है 240 से तो 240 का आपको फंडिंग लाना पड़ेगा, है ना। आप इन्वेस्टमेंट करोगे 240 का, वर्किंग कैपिटल चेंजेस कह दो और कैपिटल एक्सपेंडिचर कर दो, तो ये दोनों मिला के देखा जाए तो मैं 240 का पैसा चाहिए, 240 का फंड का रिक्वायरमेंट है। लेकिन अब मुद्दा एक और यहाँ पर देखो क्या मुद्दा है। आप देखिए आपका सेल्स जो हुआ है 600 हुआ है करंट ईयर में, आगे जाके सेल कितना होगा 600 प्लस 20%, यानी आगे जाके 720 का मेरा सेल होगा। करंट ईयर में 720 का मेरा सेल होगा और सेल में मैं 4% की मार्जिन कमाऊंगा। तो देखो मेरा 720 का सेल होगा जिसपे 4% का मेरा मार्जिन होगा, यानी 28.8 का मेरा मार्जिन होगा। अब इसमें 50% तो मैं क्या करूंगा, डिविडेंड के रूप में बांट दूंगा, तो इसका आधा, इसका आधा, इसका 0.5, इसका आधा तो मैं बांट दूंगा, यानी बच्चे का मेरा कितना 14.4। तो मैं ये कहना चाहता हूं जो मुझे 240 का मेरा फंड का रिक्वायरमेंट है उसमें से देखा जाए तो 14.4 मुझे प्रॉफिट के थ्रू मिल जाएगा और बाकी यानी मुझे पैसे लेके आने पड़ेंगे। यानी आप फॉर योर एग्जाम आप इतना समझो, अभी ज्यादा हम टाइम नहीं हमारे पास, फॉर योर एग्जाम आपको ये समझना है कि आपका फिक्स एसेट्स और जो वर्किंग कैपिटल है ये सिर्फ लेना, short term loan long term loan ये सब मत लेना। आप देखो टोटल आपका एसेट 1400 का, लाइबिलिटी 200 का, यानी देखा जाए तो 1200 का टोटल नेट एसेट है। इसका 20% यानी 240 का नेट एसेट्स बढ़ना चाहिए देखा जाए तो। अगर सेल्स 20% से ग्रो करेगा तो हम एज्यूम कर रहे हैं कि आपका नेट एसेट्स भी 20% से ग्रो करेगा। फॉर योर एग्जाम इतना ही समझो आप। तो 240 का हमें पैसा चाहिएगा, नेट एसेट्स अगर 240 का बढ़ाएंगे 240 का पैसा भी चाहिएगा, लेकिन उसमें 14.4 प्रॉफिट के जरिए हमारा आ जाएगा। तो यानी रिमेनिंग हमारा एक्सटर्नल फंड रिक्वायरमेंट कितना होगा होगा 225.6 का हमारा एक्सटर्नल फंड रिक्वायरमेंट होगा। ये पैसा हमें लाना पड़ेगा, ये पैसा हम लाएंगे, भले डेट फंड के थ्रू लाए, इक्विटी फंड के थ्रू लाए, हमें ये पैसा लाना पड़ेगा। अब आगे हम ये तो समझ के हमने पहला पार्ट कर लिया, amount of external fund requirement हमने कर लिया 225.60 हमने कर लिया ये।
दूसरा मैं पूछा कि ये जो 225.60 आपको चाहिए ये आप कैसे रेस करोगे, शॉर्ट टर्म में रेस करोगे, लॉन्ग टर्म में रेस करोगे कि इक्विटी फंड से रेस करोगे। तो अब देखिए आगे हमें क्या दिया हुआ है, आगे कंपनी ने फर्दर डिजायर किया that during the current year, आगे जाके ईयर जो हमारे ईयर में सेल होगा आगे जाके, sales to short term loan and payables and provision, यानी कहना चाहता sales by short term loans and payables and provision आपका फोर बाय थ्री होना चाहिए, ये रेशियो होना चाहिए। तो देखिए मैंने वैसे लिखा, मैंने लिखा sales divided by short term loan and provision and payable, ये कितना रेशियो होना चाहिए, फोर बाय थ्री होना चाहिए, मैंने फोर बाय थ्री लिख दिया। अब देखो सेल्स तो मुझे पता ही है कितना है, सेल्स हमारा सेवन ट्वेंटी होगा, सेल्स कितना होगा, कहाँ गया कहाँ गया, ये रहा सिक्स हंड्रेड लाख था, ट्वेंटी परसेंट से ग्रोथ होने पर हमारा सेल्स सेवन ट्वेंटी का होगा, तो सेल्स का वैल्यू मैंने बैठा दिया सेवन ट्वेंटी का। तो जैसे मैंने सेल्स का सेवन ट्वेंटी का वैल्यू बैठाया, मेरा short term loan and payables and provision पता चल जाएगा मुझे कितना होना चाहिए, फाइव फोर्टी होना चाहिए। ये मैंने निकाल लिया है ना, मैथ्स करके निकाल लिया मैंने। अब देखो मेरा फाइव फोर्टी तो ऑलरेडी है, क्योंकि शॉर्ट टर्म लोन मेरा थ्री हंड्रेड का होगा और ये भी अपने आप ट्वेंटी परसेंट से तो सारे वर्किंग कैपिटल बढ़ेंगे, है ना, तो ये अभी आपका टू फोर्टी है, तो थ्री हंड्रेड और टू फोर्टी मिला के तो फाइव फोर्टी हो ही गया। तो कहने का मतलब ये है आपने सेल्स भी नया लिया और आप देखो ये ऐसे भी फोर्टी से बढ़ेगा आपका, यानी कहने का मतलब फाइव फोर्टी आपका short term loan and provision payable है और इतना ही हम मैक्सिमम ला सकते हैं। तो यानी यहां पर स्कोप खत्म हो गया, शॉर्ट टर्म लोन से आप फंडिंग रेस नहीं कर सकते, नील, यहां पर आपका स्कोप पूरा का पूरा खत्म हो गया आपका। फिर दूसरा और रेशियो क्या दिया हुआ हमें, fix asset to long term loan का भी रेशियो दिया हुआ है वन पॉइंट फाइव, यानी fix asset by long term loan. ये देखो fix asset divide by long term loan हमें दिया हुआ वन पॉइंट फाइव। तो फिक्स एसेट हम कौन सा ले, ये नहीं लेंगे, ये वाला लेंगे सेवन ट्वेंटी, मैंने कहा ना ट्वेंटी परसेंट से सब बढ़ेंगे, तो फिक्स एसेट आपका सेवन ट्वेंटी होगा आगे जाके। तो सेवन ट्वेंटी मैंने सॉरी मैंने फिक्स एसेट का वैल्यू सेवन ट्वेंटी बैठा दिया, तो मेरा लॉन्ग टर्म लोन निकल के आ जाएगा। तो मुझे पता चला लॉन्ग टर्म लोन मेरा फोर एट्टी होना चाहिए। अब देखो लॉन्ग टर्म लोन मेरा अभी कितना है, फोर हंड्रेड मेरा लॉन्ग टर्म लोन है और फोर एट्टी मैक्सिमम हो सकता है, तो डेट मीन्स मैं लॉन्ग टर्म लोन से एट्टी मैक्सिमम रेस कर सकता हूं। तो मैंने ये पता किया कि शॉर्ट टर्म लोन से तो कुछ रेस हो सकता नहीं है, लॉन्ग टर्म लोन से मेरा रेस हो सकता है कितने का, एट्टी का, तो बचा हुआ जो भी रेस करेंगे हम इक्विटी के थ्रू रेस करेंगे। तो यहां पर बैलेंस जो भी पैसा आपको रेस करना है वो आप इक्विटी के थ्रू रेस करोगे। टोटल आपको कितना चाहिए था, two twenty five point six zero. Short term से तो कुछ भी रेस नहीं किया, एट्टी लॉन्ग टर्म लोन से रेस किया, यानी इक्विटी से आप one forty five point six zero का रेस करोगे। यानी अल्टीमेटली यहां पर सबसे पहले आपको क्या निकालना है एग्जाम में, एक्सटर्नल फंड रिक्वायरमेंट कितनी होगी, ट्वेंटी परसेंट आप ले लोगे, टू फोर्टी का आपका रिक्वायरमेंट टोटल था, जिसमें प्रॉफिट से इतना आ जाएगा जितना प्रॉफिट बचाया डिविडेंड बांटने के बाद, यानी two twenty five point six zero की रिक्वायरमेंट है। तो ये जो हमारा एक्सटर्नल फंड रिक्वायरमेंट two twenty five point six zero का है, इसमें से हम शॉर्ट टर्म लोन से कुछ भी नहीं लेके आएंगे, लॉन्ग टर्म लोन से हम लेके आ सकते हैं मैक्सिमम 80 और बाकी का बचा हुआ हम इक्विटी से ही ला सकते हैं 145.60, जो हमें एग्जाम में करके आना है। सो आई थिंक अगर ये क्वेश्चन अब आपका एग्जाम में आएगा, 4 डालोगे, 8 नंबर अब आपने सिक्योर कर लिया, बताओ कर लिया ना, 8 नंबर आपने अब सिक्योर कर लिया अच्छे से। ये क्वेश्चन आएगा तो एग्जाम में 4 डालना एकदम सिंपल क्वेश्चन है। बस आपको ये ध्यान में रखना है, यहाँ पर हम एज्यूम करें कि जितना 20% से सेल हुआ उतना से हम फिक्स एसेट्स और वर्किंग कैपिटल को बढ़ाएंगे, बस ये एज्यूम करना और इस तरीके से लिख लोगे ना तो आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा, आपको क्लियर रहेगा, फिर एग्जाम में सॉल्व करने में परेशानी नहीं आएगी। इनका तरीका थोड़ा सा अलग है, मैंने अपने तरीके से करवाया ताकि ये एकदम ईजी रहे। अब एक और क्वेश्चन है, ये इंटरनेशनल फाइनेंशियल मैनेजमेंट से रिलेटेड क्वेश्चन है, बिल्कुल सिंपल है, इसमें भी आपको ज़्यादा टाइम भी नहीं लगे, हम फटाफट से कर लेंगे। देखो, प्रपोज फॉरेन इन्वेस्टमेंट है, involves creation of a plant with an annual output of 1 million units, यानी आपका 1 मिलियन यानी 10 लाख यूनिट्स आप एनुअली प्रोड्यूस कर सकते हो। The entire production will be exported at a selling price of USD 10 per unit, यानी आप पूरा का पूरा 10 मिलियन जो सॉरी 1 मिलियन यूनिट यानी पूरा का पूरा 10 लाख यूनिट जो है आप 10 रुपीज करके बेच पाओगे, सेलिंग प्राइस आपका 10 रुपीज रहेगा। आगे at the current rate of exchange, यानी जो करंट एक्सचेंज रेट चल रहा है, क्योंकि आप फॉरेन इन्वेस्टमेंट करोगे ना, आपका जो करंट एक्सचेंज रेट चल रहा है उस हिसाब से डॉलर का कॉस्ट ऑफ लोकल प्रोडक्शन आपका यूएसडी 6 पड़ेगा, यानी कॉस्ट पर यूनिट आपका करंट रेट के हिसाब से 6 डॉलर पर यूनिट आपका पड़ने पड़ने वाला है, ठीक है। फिर आगे dollar is expected to decline by 10% और 15%, बोला कि डॉलर 10% या 15% से गिर भी सकते हैं। The change in local cost of production probability दिया हुआ है हमें, हमें बोला कि अगर आपका डॉलर में कोई डिक्लाइन नहीं हुआ तो जो आपका कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन है वो वही रहेगा, जो 6 का 6 वही रहेगा। लेकिन अगर आपका 10% से डॉलर का वैल्यू डिक्लाइन किया तो रिडक्शन होगा, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन में रिडक्शन होगा कितने का, 0.30 का, यानी जो आपका 6 डॉलर था ना वो बन जाएगा कितना, 5.70, है ना। क्योंकि अभी अगर बिना change in exchange rate, current exchange rate के हिसाब से आपका कॉस्ट पर यूनिट पड़ेगा 6 डॉलर, लेकिन वही अगर 10% से डिक्लाइन हो जाएगा तो 30 पैसा से कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन गिर जाएगा, आपका 5.70 ही कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन पड़ेगा। और वही अगर 15% से गिर गया तो और एडिशनली 0.15 गिरेगा, यानी 5.55 हो जाएगा कॉस्ट पर यूनिट। और इसका प्रोबेबिलिटी भी हमें दिया होगा। अब आगे क्या बोला, बोला कि प्लांट जो है ना वो करंट रेट ऑफ एक्सचेंज में डेप्रिसिएशन 10 लाख का होगा करंट एक्सचेंज रेट में, यानी हम यहां पर ये मानेंगे कि 10 लाख का हमारा डेप्रिसिएशन होगा करंट एक्सचेंज रेट में, और बाद में हम ये एज्यूम करेंगे क्योंकि इन्होंने लिखा है डेप्रिसिएशन जो है वो करंट रेट ऑफ एक्सचेंज में इतना करेगा। अब ऑब्वियसली बात है ये तो फॉरेन इन्वेस्टमेंट करेंगे, अगर आपका डॉलर का वैल्यू गिरेगा तो उस हिसाब से उस फॉरेन कंट्री में हमें डेप्रिसिएशन भी कम आएगा हमारा वैल्यू के हिसाब से, है ना, हमारे जो एक्सचेंज के कारण डेप्रिसिएशन का वैल्यू भी कम ज्यादा होगा। तो आप देखो हम ये मानेंगे कि अभी एग्जाम के लिए इतना समझो, करंट रेट के हिसाब से आपका डेप्रिसिएशन 10 लाख है, अगर 10% से आपका डॉलर गिरेगा तो हमारा डेप्रिसिएशन भी 10% से गिर के 9 लाख हो जाएगा।
और अगर 15% से गिरा डॉलर तो हमारा डेप्रिसिएशन, सॉरी डेप्रिसिएशन भी 15% से गिर के 10 लाख में 15% गिर के ये 8,50,000 हो जाएगा। आप ये अभी बस समझ के रखो एग्जाम के लिए कि जितना से एक्सचेंज रेट गिरेगा उतना से हमारा डेप्रिसिएशन का वैल्यू भी चेंज होगा। इतना हमने समझा। अब क्वेश्चन हमसे क्या पूछ रहा है, बोल रहा है कि टैक्स रेट आपका 30% है, annual cash flow after tax बताओ, एक्सपेक्टेड वैल्यू भी बताओ। अब ये पूछ रहा है कि जो कैश फ्लो आफ्टर टैक्स है ना, ये पूछ रहा है थ्री डिफरेंट सिनेरियोज में, सारे डिफरेंट सिनेरियोज में बताना है, यानी कौन सा कौन सा डिफरेंट सिनेरियोज। अगर आपका डिक्लाइन हुआ ही नहीं एक्सचेंज रेट में, अगर 10% से डिक्लाइन हुआ, अगर 15% से डिक्लाइन हुआ, सारे मामले में आपको बताना है। तो यूनिट्स तो देखो सारे मामले में 10 लाख रहेगा, सेलिंग प्राइस भी 10 का 10 का 10 ही है, लेकिन आपका कॉस्ट प्राइस क्या क्या हो सकता है, 6 हो सकता है, पहले मैटर में 6 हो सकता है, है ना, दूसरे में 5.70 भी हो सकता है दूसरे सिनेरियो में, तीसरे सिनेरियो में 5.55 भी हो सकता है आपका। तो ये आप ध्यान में रखना, ठीक है। तो इससे हमें प्रॉफिट पर यूनिट आ गया हमारा 10 माइनस 6, 10 माइनस 5.7, 10 माइनस 5.5, प्रॉफिट पर यूनिट आ गया। अब इनटू नंबर ऑफ यूनिट्स कर दो, आपका टोटल प्रॉफिट आ जाएगा। तो क्या ये टोटल प्रॉफिट में हम टैक्स दे देंगे? नहीं नहीं, प्रॉफिट में हम टैक्स नहीं देते, प्रॉफिट में हमें डेप्रिसिएशन का टैक्स सेविंग भी तो मिलेगा। ये बिफोर डेप्रिसिएशन है, बिफोर डेप्रिसिएशन एंड टैक्सेस है आपका। तो आप इसमें डेप्रिसिएशन पहले माइनस कर दो। डेप्रिसिएशन देखो नॉन कैश आइटम है, इसमें हमारा कैश आउटफ्लो नहीं होता है। हम डेप्रिसिएशन इसलिए माइनस करें ताकि टैक्स सेविंग ले लें, फिर डेप्रिसिएशन को एड बैक कर देंगे। तो अभी हमने क्या किया, डेप्रिसिएशन हमने माइनस कर दिया 10 लाख, 9 लाख, 8 लाख 50,000 तीन सिनारियो में, है ना, 10 लाख, 9 लाख, 8 लाख 50,000, क्योंकि सिनारियो 2 में अगर 10% से डॉलर गिरेगा तो हमारा 9 लाख डेप्रिसिएशन होगा। सिनारियो 3 में 15% से अगर डॉलर गिरेगा तो हमारा 8,50,000 का डेप्रिसिएशन होगा। तो ये डेप्रिसिएशन में अच्छे से नजर दौड़ा लेना, ठीक है। ये आपने डेप्रिसिएशन कर दिया। तो इसके बाद प्रॉफिट बिफोर टैक्स आएगा हमारा। अब इस पे हम टैक्स देंगे 30% का, हमने 30% का टैक्स इसके अंदर दे दिया। अब जो भी अमाउंट बचेगा उसमें जितना आपने डेप्रिसिएशन पहले लेस किया था वो ऐड कर दो, क्योंकि डेप्रिसिएशन लेस करने का कारण ये था कि हम टैक्स सेविंग ले लें। उसके बाद हम डेप्रिसिएशन को ऐड कर देंगे, हमारा तीन अलग अलग सिनेरियो में कैश फ्लो आफ्टर टैक्स आएगा। ये तीन अलग अलग सिनेरियो में आएगा। क्या ये first year, second year, third year है? नहीं नहीं, ये फर्स्ट ईयर का ये समझो आप, ये आपका एक फर्स्ट सिनेरियो में ये हो सकता है, दूसरा सिनेरियो में ये हो सकता है, तीसरा सिनेरियो में ये हो सकता है, यानी तीनों में से एक ही होगा। ऐसा नहीं कि तीनों फर्स्ट सेकंड थर्ड ईयर में होगा, ये तीनों फर्स्ट ईयर का समझो। तो मैं फिर से रिपीट कर दे रहा हूँ, सेलिंग प्राइस सेम दिया हुआ है, कॉस्ट प्राइस आपका गिर सकता है, एक्सचेंज रेट में गिरेगा तो कॉस्ट प्राइस भी आपका गिर सकता है, प्रॉफिट पर यूनिट आएगा, टोटल प्रॉफिट आएगा। डेप्रिसिएशन माइनस करोगे तो पीबीटी आ जाएगा, डेप्रिसिएशन 10 9 8.5 है, और फिर पीबीटी में टैक्स दे दोगे, फिर डेप्रिसिएशन को ऐड कर दोगे आप, तो आपका कैश फ्लो आफ्टर टैक्स तीन अलग अलग सिनेरियो का आएगा। अब हमने हमने से पूछा गया annual cash flow after tax बताओ, तीनों सिनेरियो का हमने बता दिया।
फिर दूसरा में पूछा गया कि एक्सपेक्टेड बताओ, कैश फ्लो आफ्टर टैक्स का वैल्यू एक्सपेक्टेड बताओ। एक्सपेक्टेड का मतलब प्रोबेबिलिटी लगा दो, एक्सपेक्टेड आ जाएगा, बात खत्म। तो हम क्या करेंगे, ये जो हमारा कैश फ्लो आफ्टर टैक्स ये तीन अलग अलग हो सकता है, तीनों में रेस्पेक्टिव जो प्रोबेबिलिटी दी हुई है वो लगा देंगे। ये हमारा expected cash flow after tax, मान लो ये फर्स्ट ईयर का आ गया हमारा, तो सेकंड वाला किस्सा भी हमारा हो गया। फिर थर्ड वाले पॉइंट में क्या पूछ रहा है, बोल रहा है कि इन्वेस्टमेंट प्रपोजल का वायबिलिटी बताओ अगर आपका इनिशियल खर्चा जीरो ईयर में 25 मिलियन डॉलर होगा, यानी 250 लाख डॉलर का खर्चा बोल रहा है इनिशियल इन्वेस्टमेंट, ये जीरो ईयर में अगर होगा तो। और बोला on plant and working capital with required rate of 11% दिया हुआ है और ग्रोथ दिया हुआ है 3% का। यानी हम याद है हम जो करते थे price equal D one by R E minus D, या फिर हम वैल्यू ऑफ द फर्म निकालते थे ना, free cash flow for the year one divided by weighted average cost of capital minus growth. तो वही वाला चीज हम यहाँ पर करेंगे। आपने Security Valuation में सीख रखा हुआ है वैल्यू ऑफ द फर्म, ये कैसे निकालेंगे प्रोजेक्ट का वैल्यू, हम बोलेंगे आपका expected cash flow year one का ये है, या फिर ईयर वन का भी, ये तो हम जीरो ईयर का निकाल रहे हैं, समझ लो जीरो ईयर का हमारा आज का जो करंट डेटा के हिसाब से ये है, इसमें इन्होंने, हम इसे ईयर वन का भी मान सकते हैं, ईयर वन का अगर माने तो हमें इसमें ग्रोथ नहीं लगाना है, बट icai ने इसमें ग्रोथ लगाया है, मतलब icai एज्यूम कर रहा है कि ये कैश फ्लो जीरो ईयर का है। अब क्या ही कर सकते हैं, यहाँ पर इंफॉर्मेशन भी प्रॉपरली दिया हुआ नहीं है, तो हम ये एज्यूम कर ले रहे हैं कि ये हमारा जीरो ईयर का है ये कैश फ्लो, क्योंकि हमने पढ़ा है खुद कि अगर फर्स्ट ईयर का ऑलरेडी कैश फ्लो निकल जाएगा तो थोड़े ना उसमें ग्रोथ लगाते हैं, बट उपाय नहीं, यहाँ पर ही थोड़ा सा रट्टा लगाने जैसे ही हो गया आपका। आप एज्यूम करोगे जो एक्सपेक्टेड वैल्यू निकाला आपने जीरो ईयर का निकाला है, उसमें आप 3% का ग्रोथ लगाओगे तो ये आपका free cash flow for the year one आएगा, और आपको रिक्वायर रेट 11% दिया हुआ है, ग्रोथ आपका 3% है, आप आर ई माइनस जी ये करोगे, आपका वैल्यू ऑफ द फर्म आ जाएगा। तो ये हमारा वैल्यू है, है ना, जीरो ईयर का हमारा वैल्यू है ये, मतलब हमने सबको पुल करके जीरो ईयर में हम लेके आ गए। और जीरो ईयर का इनिशियल इन्वेस्टमेंट 250 लाख है, तो आपका एनपीवी आ गया, और एनपीवी पॉजिटिव आ रहा है क्योंकि 250 लाख का इन्वेस्टमेंट है, लेकिन आपका 415 लाख तक का आपका प्रेजेंट वैल्यू है, तो आपका अल्टीमेटली वायबल है प्रोजेक्ट, आपको एक्सेप्ट कर लेना चाहिए। बस यहाँ पर ध्यान रखने की बात क्या क्या, एक तो कॉस्ट प्राइस पर यूनिट में ध्यान रखने की बात है, दूसरा जो टोटल प्रॉफिट आएगा उसमें डेप्रिसिएशन माइनस करोगे 10 लाख 9 लाख 8.5 लाख, ये ध्यान रखने वाली बात है। उसके बाद आप क्या करोगे, टैक्स माइनस करके डेप्रिसिएशन फिर से चढ़ा दोगे। अब ये जो कैश फ्लो आया इसमें प्रोबेबिलिटी लगाएंगे तो हमारा एक्सपेक्टेड कैश फ्लो आएगा, हमने एज्यूम किया ये जीरो ईयर का है। अब इसमें क्या करेंगे, ग्रोथ लगा के फर्स्ट ईयर का कैश फ्लो और weighted average cost of capital यानी रिक्वायर्ड माइनस ग्रोथ करके आज की वैल्यू निकालेंगे, और इनिशियल इन्वेस्टमेंट इतना है तो एनपीवी आ गया, बस बात खत्म। तो ये क्वेश्चन भी अगर आपका एग्जाम में आता है तो आई थिंक जितने लोगों ने भी अभी देख लिया है, मैं श्योर हूँ वो आप आराम से एग्जाम में अटेम्प्ट कर लेंगे, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। अब मैं आपको पहले हैवी हैवी क्वेश्चन करा देता हूँ, ये सब तो बच्चे वाले क्वेश्चन है, आराम से संभालोगे। एक ये बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, बट एग्जाम में अगर नया नवेला पूछा जाएगा तो आप क्या पता नहीं कर पाओगे, तो बेहतर है ना अभी एक बार देख लो, 2 मिनट भी नहीं लगे, इतना सिंपल क्वेश्चन है। देखो, on the basis of the given information XL Y want to create a portfolio equally.
As risky as the market, यानी मार्केट का जितना रिस्की रखना चाहते हैं ये पोर्टफोलियो, मतलब ये कहना चाहता है कि आपका बीटा ऑफ पोर्टफोलियो है ना शुड बी वन, क्योंकि मार्केट का जितना रिस्की रखना, मार्केट का बीटा तो वन होता है, और मार्केट का जितना रिस्की आप रखना चाहते हो बीटा ऑफ पोर्टफोलियो मतलब आप वन रखना चाहते हो, तो बीटा ऑफ पोर्टफोलियो आपका वन होना चाहिए, ये बता दिया सब मिला के, यानी सारे स्टॉक मिला के आपका बीटा जो है वन होना चाहिए। अब क्वेश्चन ये बता दिया कि ट्वेंटी लाख आप इन्वेस्टमेंट करोगे, जिसमें से फोर लाख आपने इन्वेस्टमेंट किया स्टॉक ए में, फाइव लाख आपने किया स्टॉक बी में, तो बचा हुआ स्टॉक सी और डिबेंचर डी में करोगे बचा हुआ इन्वेस्टमेंट। अब इन्होंने बीटा देखो हमें दे दिया, हमें इन्होंने बीटा दे दिया, बोला कि तीनों का अलग अलग बीटा दिया और डिबेंचर का बीटा इन्होंने जीरो बता दिया हमें। अब सुनो मेरी बात, हम क्या करते हैं, हमने ऑलरेडी पोर्टफोलियो में पढ़ा हुआ है weight into beta, weight into beta कर दो, पोर्टफोलियो बीटा आ जाएगा। और पोर्टफोलियो बीटा तो हमें पता वन होना चाहिए, क्योंकि आपका मार्केट का जितना ही अगर आपको रिस्की चाहिए तो पोर्टफोलियो बीटा वन होना चाहिए। तो हम क्या करेंगे, weight into beta, weight into beta करेंगे, पोर्टफोलियो बीटा आ जाएगा आपका। तो वेट इंटू बीटा कैसे करें, तो देखो आप यहाँ पर मेरी बात सुनो, टोटल वेट कितना होता है, टोटल वेट वन होता है। अब ट्वेंटी लाख में से अगर फोर लाख का पैसा लगाओगे तो स्टॉक ए का वेट पॉइंट टू जीरो हुआ। ट्वेंटी लाख में से अगर आप फाइव लाख का पैसा लगाओगे तो स्टॉक बी का वेट हो जाएगा पॉइंट टू फाइव। अब इसका पता नहीं वेट, इसका एक्स ले लो, इसका वाई ले लो, नहीं पता हमें, हमें नहीं पता स्टॉक सी का वेट क्या होगा, हमें नहीं पता डिबेंचर का वेट कितना होगा, हमने एक्स और वाई रेस्पेक्टिवली ले लिया। अब हम क्या करेंगे, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन हम बोलेंगे weight into beta, point two zero into beta लगा दिया, पॉइंट टू फाइव इंटू बीटा लगा दिया, एक्स इंटू बीटा लगा दिया, वाई इंटू बीटा लगा दिया, इक्वल वन होना चाहिए। तो वही मैंने किया, point two zero into beta, point two five into beta, और ये तीसरे वाले का एक्स लिया मैंने वेट इंटू बीटा एंड इसका वाई लिया इंटू बीटा इक्वल वन आया। अब ये तो जीरो है तो ये तो कट जाएगा आपका, तो अब बाकी को कैलकुलेशन करोगे तो एक्स का वैल्यू निकल जाएगा। इसका वैल्यू आता है पॉइंट वन फोर, इसका वैल्यू आता है point seven five, point two seven five, और ये आएगा point one, one point zero six, one point six zero x आ गया, इक्वल वन करोगे आप एक्स की वैल्यू निकालो, आपका एक्स का वेट आ गया। तो एक्स का वेट हमारा कितना आ रहा है, point three six five six आ रहा है, तो आप कर लो point three six five six into twenty lakh कर लो आप, ये आ गया seven three one two double zero, यानी इसमें हमारा पैसा लगेगा seven three one two double zero. तो हमारा आ गया पैसा। अब हमें पता चल गया point three six five six अगर वेट इसका है तो रिमेनिंग वेट तो किसका होगा, वाई का होगा। तो आप देख लो पॉइंट टू जीरो पहले वाले का वेट था, दूसरे वाले का पॉइंट टू फाइव, तीसरे वाले का पॉइंट थ्री सिक्स फाइव सिक्स है ना, माइनस वन कर दो तो point one eight double four इसका वेट हो जाएगा, eighteen point four four percent इसका हो जाएगा। तो आप ट्वेंटी लाख का एटीन पॉइंट फोर फोर कर लो आप, यानी three six eight eight hundred आप डिबेंचर डी में लगाओगे तो मैं पता चल गया अमाउंट इन्वेस्टमेंट हम सी और डी में कितना करेंगे, मैं पता चल गया। यानी वंस आप एक्स का वैल्यू निकाल लोगे, अब जितना बचा कुचा पैसा वो डिबेंचर डी में लगाओगे। सिंपल सी बात है, तो कुछ था ही नहीं इस क्वेश्चन में, आराम से ये क्वेश्चन आपका मैनेज हो जाएगा, कुछ नहीं करना। दो का एक्स वाई लेना, weight into beta plus weight into beta, weight into beta equal one ले लेना, बस बात खत्म, आपका एक्स का वैल्यू आ जाएगा। और वही उसी वेट से आप ट्वेंटी लाख करके स्टॉक सी का वैल्यू निकालोगे, रिमेनिंग पैसा डिबेंचर डी में लगा दोगे, बस बात खत्म। तो इस क्वेश्चन में भी कोई जान नहीं था।
पोर्टफोलियो वाला ये सब क्वेश्चन में तो इतना कुछ खास जान है नहीं। चलो तो अभी मैं आपको करवाता हूं ये वाला क्वेश्चन पोर्टफोलियो वाला, ये भी एकदम सिंपल है। कितने लोगों को डिप को, कितने लोग मुझे डाउट भी पूछते हैं सर एक बार बता दो ना कोएफिशिएंट ऑफ डिटर्मिनेशन क्या। अरे भाई कुछ नहीं है, कोरिलेशन कोएफिशिएंट का स्क्वायर को हम बोलते हैं कोएफिशिएंट ऑफ डिटर्मिनेशन। यानी ये जो दिया हुआ है ना कोएफिशिएंट ऑफ डिटर्मिनेशन, ये आर स्क्वायर की वैल्यू है। आप इसको कैलकुलेटर में कर लो रूट, आपकी आर की वैल्यू आ जाएगी। तो point three zero two five ये आर स्क्वायर है, इसको रूट करूंगा पॉइंट फाइव फाइव आ रहा है, ये आर की वैल्यू आ गई। फिर point six five six one, point six five six one इसको रूट करूंगा पॉइंट एट वन, ये आर की वैल्यू आ गई, कोरिलेशन कोएफिशिएंट की वैल्यू आ गई। Point nine six zero five इस फोर, इसको रूट किया पॉइंट नाइन एट, ये हमारी क्या आ गई कोरिलेशन कोएफिशिएंट आर की वैल्यू आ गई हमारी। तो आप देखिए यहाँ पर हमने आर का वैल्यू निकाल लिया है, वेरिएंस हमें दिया हुआ है, वेरिएंस मतलब सिग्मा स्क्वायर एक्स है, जो भी है सिग्मा स्क्वायर वेरिएंस है। तो एसडी कैसे निकाल सकते हो बताओ, क्या इसका इसको रूट कर दोगे तो एसडी आ जाएगा? जी हाँ, ये आपका वेरिएंस है, इसको रूट कर दोगे तो आपका क्या आ जाएगा, एसडी आ जाएगा। तो देखिए यहाँ पर रूट करके इन्होंने एसडी निकाला हुआ है। तो अब एसडी निकाल लोगे, कोरिलेशन कोएफिशिएंट भी निकाल लोगे। अब मुद्दा क्या है, मुद्दा ये है कि इन्होंने हमें एवरेज रिटर्न दे रखा हुआ है, एवरेज रिटर्न यानी एक्सपेक्टेड रिटर्न है। इन्होंने हमें आरएफ भी दे रखा हुआ नाइन परसेंट, बोला रैंक करो फंड को एज पर शार्प मेजर और ट्रेनर मेजर, यानी शार्प रेशियो ट्रेनर रेशियो की बात कर रहा है। शार्प रेशियो क्या था, extra return per unit of SD, यानी E R minus R F extra return आता है, उसे E R minus R F divided by SD करेंगे। तो ई आर तो दिया हुआ है, ये देखो एक्सपेक्टेड रिटर्न तो दिया हुआ है हमारा, सबका दिया हुआ है, आर एफ भी हमें दिया हुआ है, हमें चाहिए कि एस डी, यानी शार्प रेशियो निकालने के लिए हमें चाहिए एस डी, एस डी हमने निकाल ही लिया इसका रूट करके, तो सारा डेटा आ गया, तो शार्प रेशियो आप आराम से निकालोगे। ट्रेनर रेशियो के लिए क्या चाहिए, extra return per unit of beta, यानी E R minus R F divide by beta करते हो आप। तो ई आर माइनस आर एफ तो बीटा निकालना है। अच्छा अब बीटा कैसे निकाले, तो बीटा का फॉर्मूला पूरा लॉजिकली भी समझा पर चलो एक बार फॉर्मूला की बात करते हैं। बीटा क्या था, covariance by variance of market, यानी बीटा था, बीटा ऑफ एक्स अगर मैं बोलूं covariance between X and M divided by variance of market, और covariance between X and M था क्या, यहां पर हम बीटा निकाले तो स्टॉक एंड मार्केट का कोरिलेशन होता है यहाँ पर, तो beta equal covariance between X and M divide by variance of market, अगर आपने पोर्टफोलियो किया वो आपको आता होगा। तो कोवेरियंस का क्या था, R into S D into S D, है ना, तो R into S D into S D करेंगे तो हमारा कोवेरियंस निकल के आ जाएगा। अब देखो R into S D of X into S D of M, ये वाले का ये वैल्यू हो गया, और नीचे वाला का सिग्मा स्क्वायर एम यानी सिग्मा एम सिग्मा एम दो बार लिख दिया। तो देखो एक तो सिग्मा एम सिग्मा एम कट ही गया। अब हमें अगर एक्स का बीटा निकालना है तो आर क्या एक्स का दिया हुआ है, ये देखो इसको हम एक्स मान लेते हैं, इसको वाई मान लेते हैं, इसको जेड मान लेते हैं। तो एक्स का आर दिया हुआ है पॉइंट फाइव फाइव और एक्स का एस डी भी दिया हुआ है क्या, यस, इसका रूट कर लो, 92.16 का रूट कर लिया, ये 9.6 आ गया मेरा।
और क्या एस डी ऑफ एम दिया हुआ है, मार्केट का एस डी दिया हुआ है, इसका रूट कर लो 57.76 का, ये वेरिएंस है 7.6 आएगा, तो 7.60 आपका आर, आपका बीटा का वैल्यू आ जाएगा यहाँ पर। तो इस तरीके से आपका बीटा का वैल्यू आराम से आ जाएगा, आराम से आ जाएगा। या फिर मैंने तो ऐसे भी सिखाया था रेगुलर क्लास में कि क्या करो, अपने ही एसडी में अपना और मार्केट का कोरिलेशन लगा दो, अपना नेट रिस्क आ जाएगा। और मार्केट का एसडी तो मार्केट का नेट रिस्क सेम ही होता है। और मैंने बीटा ऐसे भी सिखाया था आपको, बीटा मैंने ऐसे भी सिखाया था, beta equal net risk of stock यानी net risk of X divided by net risk of M, ऐसे भी सिखाया था। नेट रिस्क ऑफ स्टॉक कैसे निकलेगा, अपने ही एसडी में अपना और मार्केट का कोरिलेशन लगा दो, और मार्केट का नेट रिस्क तो मार्केट का एसडी होता है। तो यहां पर देखो ये वाला अल्टीमेटली ये भी तो यहां पर यही बना है ना, तो ये वाले का वैल्यू पुट करना, आर आपको दिया हुआ है, इंडिविजुअली आपको दिया हुआ है, S D of X, S D of Y सब दिया हुआ है, एसडी ऑफ मार्केट भी आपको दिया हुआ है, आपको क्या टेंशन है, आप आराम से निकालोगे शार्प रेशियो सभी का और रैंकिंग कर देना। फिर बाद में जितना ज्यादा बड़ा शार्प रेशियो उतना अच्छा होता है, जबकि यहाँ पर नेगेटिव वैल्यू है तो जितना छोटा होगा नेगेटिव वैल्यू उतना अच्छा होता है, तो रैंकिंग कर दिया आपने। ट्रेनर रेशियो में भी सेम डिवाइड बाय बीटा करके आपने फिर रैंकिंग कर दिया। नेगेटिव मतलब जितना छोटा उतना अच्छा, पॉजिटिव मतलब जितना बड़ा उतना अच्छा, क्योंकि ऊपर रिटर्न है, ऊपर E R minus R F है, तो जितना बड़ा उतना अच्छा होता है। फिर तीसरे वाले में बस इतना बता देता हूँ, compare the performance with the market, ये पूछना चाहता है, क्या पता ये Sharpe ratio Treynor ratio market का पूछना चाहता है। तो आपको यहाँ पर क्या निकालना पता है, Sharpe ratio Treynor ratio market का निकालना है, यानी एक्सपेक्टेड रिटर्न ऑफ मार्केट लोगे तो आपको टेंशन ना लो, एक्सपेक्टेड रिटर्न मार्केट का दिया हुआ है, देखो एवरेज रिटर्न मार्केट का दिया हुआ है आपको, और आरएफ मार्केट का तो वही होगा है ना, जो है जो क्वेश्चन में 9 दिया वही होगा, तो आपका 9 मार्केट का भी रिटर्न 9 है और आरएफ भी 9 है, तो E R minus R F देखो 9 9 0 हो गया, ये भी जीरो हो रहा है, ये भी जीरो हो रहा है, यानी ये आपने Sharpe ratio Treynor ratio market का निकाला यहाँ पर, बस बात खत्म। तो ये क्वेश्चन आप आराम से कर लोगे, बस इसमें बीटा निकालने का ही खेल है जो आपका कुछ अलग है, बाकी सब कुछ तो सेम ही है। बीटा निकालने का खेल आपको मैंने सिखा दिया, तो ये क्वेश्चन अब आपके लिए बल्ले बल्ले। और दूसरी चीज कोएफिशिएंट ऑफ डिटर्मिनेशन, रूट कर दो, कोरिलेशन कोएफिशिएंट आर आ जाएगा, आर निकाला फिर बीटा निकाल लिया, फिर तो आपका normal Sharpe ratio Treynor ratio जो आपको आता है वही चीज है और कुछ भी नहीं है। तो ये क्वेश्चन भी मैंने आपको करवा दिया। इसके अलावा अब ये वाला क्वेश्चन मैं आपको करवा देता हूँ, रुक जाओ और देख लेता हूँ कौन सा क्वेश्चन है, फिर वही कराऊंगा, वो भी एक अच्छा क्वेश्चन है। हाँ जी वही क्वेश्चन पहले करवा देता हूँ, फिर सारे हैवी हैवी क्वेश्चन तो हमारे एंड से हो जाएंगे, फिर फिर एक दो बच्चे बच्चे वो भी करवा दूंगा एमटीपी का। चलो तो ये वाला क्वेश्चन ध्यान देना, क्या पता ऐसा क्वेश्चन एग्जाम में पूछ लें, तो हम फटाफट से ये वाला क्वेश्चन भी कर लेते हैं। देखिए, management of a multinational company TL limited is engage in the construction of infrastructure project. A proposal to construct a toll road in Nepal. Nepal में आप टोल रोड बनाओगे, is under consideration of the management. Information क्या दिया हुआ है, the initial investment will be in purchase of equipment costing. ये थोड़ा सा प्रॉब्लम आ गया लिखने में, है ना, थोड़ा सा कॉपी पेस्ट करने में। ये यूएसडी डॉलर 250 लाख है।
यानी आपका initial investment dollar two fifty lakh का लगेगा। इकोनॉमिक लाइफ है इक्विपमेंट की टेन इयर्स, टेन इयर्स इसकी लाइफ है इक्विपमेंट की, मतलब डेप्रिसिएशन का डेप्रिसिएशन दस सालों में होगा, तो एवरी ईयर डेप्रिसिएशन देखा जाए तो ट्वेंटी फाइव लाख होगा। The depreciation on the equipment will be charge on straight line basis, और आपका दस साल, ये ध्यान रखना, दस सालों में डेप्रिसिएशन होगा। ईबीआईडीटीए यानी earning before interest depreciation and tax है ना, एंड एमोर्टाइजेशन आपका कितना है, थर्टी थ्री लाख पर एनम आपका ये प्रॉफिट आएगा। ट्वेंटी ईयर्स तक आपको ये प्रॉफिट मिलने वाला है। फिर आगे, to to encourage investment Nepalese government is offering a fifteen year का term loan of USD one fifty lakh at an interest rate of six percent per annum. यानी आपका इन्वेस्टमेंट को एनकरेज करने के लिए नेपालीज गवर्नमेंट आपको लोन दे रही है पंद्रह सालों के लिए वन फिफ्टी लाख, और आपको छह परसेंट इंटरेस्ट इंटरेस्ट एनुअली देना है, और लोन आपको इकट्ठा एक बार में लास्ट में दोगे आप कितना, फिफ्टीन ईयर्स के बाद आप इकट्ठा लास्ट में दोगे। हमें ये बोल दिया गया require rate of return for the project, equity financing के लिए हमें बारह परसेंट दे दिया गया है, और आपका डेट के मामले में आपका फाइव पॉइंट सिक्स परसेंट का आपका दिया हुआ है यहाँ पर। कॉर्पोरेट टैक्स रेट हमें बता दिया थर्टी परसेंट है। All cash flows will be in USD, ignore करो इन्फ्लेशन को, इग्नोर करने को बोला क्योंकि आपने आईएफएम में पढ़ा होगा हम इन्फ्लेशन का एडजस्टमेंट करते हैं, इन्होंने चला के बोल दिया इग्नोर करो इन्फ्लेशन को इग्नोर करो, और हमें बोल दिया you are required to advise the management on the viability of the proposal by using net adjusted present value method. मैं आपको बता दूं यहाँ पर हमारा सॉल्यूशन करने का अलग अलग तरीका हो सकता है, हम दोनों से weighted average cost of capital निकाल के भी सॉल्व कर सकते हैं, पर मैं वैसे नहीं करूंगा, मैं अभी icai ओरिएंटेड ही करूंगा। icai ने इक्विटी को अलग रखा है, डेट को अलग रखा है। और दूसरी एक और प्रॉब्लम icai ने क्या किया, icai ने पोस्ट पोस्ट टैक्स की जगह pre tax cost of debt लिया है, जो कि मेरे पल्ले नहीं पड़ा है। तो आप अभी इस क्वेश्चन के आप रट्टा लगाओ, उपाय नहीं आपके पास। और देखो इन्होंने 5.6% का नीचे पीवीआईएफ भी नहीं दिया, तो ये 5.6% जो है ये पोस्ट टैक्स है, तो 0.70 यानी 8% आपका प्री टैक्स होगा। अब मुझे नहीं समझ में प्री टैक्स क्यों किया इन्होंने कॉस्ट ऑफ डेट में, पर icai ने 8% प्री टैक्स लिया हुआ है, तो हमारे पास उपाय नहीं, हम मजबूर हैं, हमें 8% से ही करना पड़ेगा। तो ध्यान रहे इक्विटी के लिए आपका 12% रहेगा, और अगर यही क्वेश्चन अगर आपको एग्जाम में दिखे टोल रोड वाला, तो आप पोस्ट टैक्स को क्या करना, प्री टैक्स में कन्वर्ट कर लेना, pre tax cost of debt आपको करना पड़ेगा। बाकी कंसेप्ट को हिलाना मत, यहाँ पर ही आपको ऐसे करना है। तो ये हमने कर लिया, इक्विटी के लिए 12% है, कॉस्ट ऑफ डेट के लिए 8% है। अब हम आंसर करेंगे अलग अलग इक्विटी के मामले में, यानी डेट को हम अलग से सॉल्व करेंगे, बाकी इक्विटी का मामले में अलग से सॉल्व करेंगे। जैसे हमारा इक्विपमेंट का 250 लाख रुपीस लगेगा, हम बोलेंगे हमारा पैसा लगेगा, इक्विटी का मामला है, हम बोलेंगे इनिशियल कॉस्ट हमारा जीरो ईयर में 250 लगेगा। अब प्रॉफिट ईबीआईडीटीए क्या होगा हमारा, 33 लाख पर एनम होगा 20 ईयर्स तक। तो मैंने क्या किया, 1 टू 10 ईयर्स एक साथ रखा, 11 टू 20 ईयर्स एक साथ रखा, तो ये 33 पर एनम मतलब ऐसा नहीं एक बार first year, second year, third year, fourth year, ये देखो पहला 10 साल भी 33 होगा, नेक्स्ट 10 साल भी 33 पर एनम होगा।
अब डेप्रीशिएशन आपका कितना है, डेप्रीशिएशन माइनस होगा आपको पता है, तो डेप्रीशिएशन हम कितना माइनस करेंगे, 250 डिवाइड बाय 10, मैंने कहा था 25 लाख डेप्रीशिएशन माइनस करेंगे, तो पहला 10 साल ही माइनस होगा। आप देखो इसी वजह से मैंने दो ब्रेक किया, 1 टू 10, 11 टू 20 मैंने इसीलिए किया क्योंकि डेप्रीशिएशन बस पहले 10 साल ही आपका माइनस होगा। तो डेप्रीशिएशन माइनस नहीं कर रहे, जैसे पहले क्वेश्चन में बताया था ना, अभी आप डेप्रीशिएशन माइनस कर दे रहे हो, फिर टैक्स देने के बाद वापस से डेप्रीशिएशन को ऐड कर देना, यानी डेप्रीशिएशन हमारा कैश आउटफ्लो होता ही नहीं है, हम टैक्स सेविंग लेने के लिए माइनस कर रहे हैं। तो देखिए मैंने 33 हमारा जो प्रॉफिट था उसमें मैंने डेप्रीशिएशन माइनस किया, तो मुझे पता चला मुझे टैक्स जो देना है वो 33% ऑन 8 पे देना है, है ना, 8 लाख पे देना है, 8 लाख ही था ना, 8, हाँ 8 लाख पे मुझे टैक्स देना है, तो मुझे 8 लाख पे 30% यानी 2.4 का टैक्स देना है मुझे, है ना। और बाद में फिर मैंने क्या किया, डेप्रीशिएशन को ऐड कर दिया, तो मेरा आ गया कैश फ्लो, ये मेरा कैश फ्लो आफ्टर टैक्स आ गया। और नेक्स्ट 11 टू 20 इयर्स में मेरा डेप्रीशिएशन का तो कोई टैक्स सेविंग है नहीं, तो मुझे नेक्स्ट 10 इयर्स में क्या देना है, 33 लाख पे ही, यानी 30% जो मैं दूंगा ऑन 33 लाख ही दूंगा मैं सीधा। तो देखिए 33 लाख पे मैंने सीधा टैक्स दे दिया 9.9 का, नहीं यहाँ डेप्रीशिएशन माइनस हो रहा है ना यहाँ प्लस हो रहा है, क्योंकि नेक्स्ट 10 सालों में डेप्रीशिएशन का कोई मामला ही नहीं है। तो I think एकदम सिंपल क्वेश्चन लगेगा आपको। 33 लाख का प्रॉफिट है, पहले 10 साल नेक्स्ट 10 साल भी जाएगा आपका। डेप्रीशिएशन आपका 25 लाख है, आपने क्या किया माइनस कर दिया पहले 10 साल में, फिर टैक्स दे दिया दोनों जगह पे, इसमें 33 पे टैक्स दिया और इस पे दोनों का मिला के नेट 8 पे टैक्स दिया, और फिर डेप्रीशिएशन यहाँ ऐड कर दिया, तो हमारा कैश फ्लो आफ्टर टैक्स आ गया पहला 10 साल का 30.6, नेक्स्ट 10 साल का 23.1 आ गया। अब इन सबको क्या करेंगे, प्रेजेंट वैल्यू में पुल करेंगे, बस बात खत्म। तो आपका प्रेजेंट वैल्यू में कौन सा रेट से पुल करेंगे, इक्विटी के मामले में 12% है, तो ध्यान रखना इन सबको हम पुल करेंगे 12% से। कैसे पुल करेंगे हम, देखो एक तो हमारा जीरो ईयर में नेगेटिव 250 है जो हमारा इनिशियल कॉस्ट लग रहा है, इसको भूलना मत। तो देखिए नेगेटिव 250 तो हमारा जीरो ईयर में है ही। फिर हम क्या करेंगे, पहला 10 साल 30.6 है, तो हम क्या करेंगे 30.6 है ना divided by 1.12 equal M plus कितने बार करेंगे, 10 टाइम्स करेंगे और एमआरसी कर देंगे, हमारा ये वाला आ जाएगा। इसको आप 10 बार पुल करोगे 12% से हमारा ये वैल्यू आ जाएगा। फिर ये 23.1 में गड़बड़ी मत करना, इसको 23.1 इसको कैसे करोगे, 23.1 डिवाइडेड 1.12 इक्वल इक्वल 10 बार करोगे, फिर 11वां इक्वल के बाद आप एम प्लस करोगे 10 टाइम्स, फिर एमआरसी करोगे आप। यानी क्या होगा 23.1 डिवाइड बाय 1.12 इक्वल इक्वल 10 बार करना, वो पहला 10 बार एम प्लस में नहीं आएगा क्योंकि ये 11वें साल से है, इलेवेंथ ईयर से आपका ये है ना। फिर 11वें साल से लेके 20वें साल तक आप एम प्लस करके प्रेजेंट वैल्यू में पुल करोगे तो आपका जीरो ईयर का वैल्यू आएगा। आप चाहो तो ऐसे भी कर सकते हो, 23.1 डिवाइड बाय 1.12 इक्वल एम प्लस 10 बार करना, एमआरसी करना, तो ये टेंथ ईयर में आके बैठेगा। फिर टेंथ ईयर से आप जीरो ईयर में खींच सकते हो एक बार में सीधा। तो आपका लुकआउट आपको कैसे खींचना है वो प्रेजेंट वैल्यू आपको आता है अच्छे से। तो इससे हमारा प्रेजेंट वैल्यू जो आया वो नेगेटिव आया। तो ये तो बस इक्विटी कंपोनेंट है, इक्विटी कंपोनेंट में हमारा इतना आया। ध्यान रहे इक्विटी कंपोनेंट में क्या लेना है, इनिशियल कॉस्ट लिया मैंने, ईबीआईडीटी 20 साल तक, डेप्रिसिएशन 10 साल का, टैक्स तो दोनों साल में जाएगा, अलग अलग होगा, डेप्रिसिएशन ऐड किया, मेरा कैश फ्लो आया 12% से खींच दिया, और ये वाला तो जीरो ईयर में प्रेजेंट वैल्यू में ऑलरेडी मेरा प्रेजेंट वैल्यू इतना आ गया, बस बात खत्म। उसके बाद अगर मैं डेट की बात करूं तो डेट में देखो क्या हो रहा है, हमें 150 लाख जीरो ईयर में मिल रहा है, है ना, हमें नेपाली गवर्नमेंट 150 लाख जीरो ईयर में देगी और हमें बाद में चुकाना है फिफ्टीन ईयर के बाद। तो जीरो ईयर में मुझे पैसा मिल रहा है 150 लाख और फिफ्टीन ईयर के बाद मुझे ये चुकाना पड़ेगा। तो ये जो 150 मुझे चुकाना पड़ेगा फिफ्टीन ईयर के बाद, इसको मैं प्रेजेंट वैल्यू में पुल करूंगा, क्वेश्चन आईसी के हिसाब से प्री टैक्स से पुल करूंगा 8% से। तो 150 को आप पुल करो, 150 डिवाइडेड 1.08 इक्वल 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 15 बार करोगे आप, 47.28 आएगा, ये वाला आ गया, ये वाला आ गया, ये आपका क्या है प्रेजेंट वैल्यू ऑफ 150 लाख हो गया आपका ये। और ये वाला अगर आप बोलोगे तो प्रेजेंट वैल्यू ऑफ इंटरेस्ट हो गया आपका। और आपका इंटरेस्ट देखो कितना है, ये मैंने कैसे निकाला, देखो इंटरेस्ट मेरा खर्चा कितना होगा, 15 लाख पे 6% में इंटरेस्ट दूंगा, 9 लाख का मैं इंटरेस्ट दूंगा, पर 9 लाख थोड़े ना मेरा लगेगा, उसमें टैक्स सेविंग भी तो मुझे मिलेगा, तो 30% टैक्स सेविंग मुझे मिलेगा, तो 6.3 का ही तो मेरा इंटरेस्ट होगा नेट। तो आप देखिए प्रिंसिपल पे टैक्स सेविंग मिलता नहीं आपका, है ना, इंटरेस्ट पे तो टैक्स सेविंग मिलेगा। और वही मेरा मुद्दा था, जब हम इंटरेस्ट पे टैक्स सेविंग लेके नेट इंटरेस्ट कर रहे हैं तो उसको प्रेजेंट वैल्यू में भी तो पोस्ट टैक्स से पुल करेंगे, वही हम हमेशा करते आ रहे हैं, पर यहाँ पर आईसी ने प्री टैक्स से पुल किया, मजबूर है। तो आपको क्या करना है, सारी जो प्री टैक्स है ये कैसे आया, नाइन इंटू सेवेंटी परसेंट, ध्यान है आपका नेट ऑफ टैक्स आपका आया है ना, और इसको आप उपाय नहीं 8% से खींचोगे तो आपका ये वाला वैल्यू प्रेजेंट वैल्यू में आएगा। तो आप देखिए आपका लोन 150 आपको मिल रहा है, लोन 150 आपको मिल रहा है, आप गलती मत करना, ये वाला पार्ट प्रैक्टिस कर लेना। 150 आपको मिल रहा है तो पॉजिटिव है, इंटरेस्ट आपका जाएगा तो उसका प्रेजेंट वैल्यू नेगेटिव है, ये भी आपका जाएगा तो उसका प्रेजेंट वैल्यू नेगेटिव है, यानी आपका फिगर आ रहा है पॉजिटिव एनपीवी आ रहा है आपका, ये आपका पॉजिटिव एनपीवी आ रहा है। तो आप देखिए इधर तो 48.8 पॉजिटिव एनपीवी है और इधर आपका नेगेटिव है, तो दोनों को मिला दो, दोनों को मिलाने पर हमारा पॉजिटिव ही आ रहा है, तो हम बोल देंगे क्या प्रोजेक्ट इज वायबल। तो अगर एक बार आप नहीं देख के जाते तो आप नहीं कर पाते, बट I am sure कि अब आप कर लोगे आराम से। तो आपको ध्यान क्या क्या रखना, इनिशियल कॉस्ट देखो यहाँ पर 250 लगा, ईबीआईडीटी में डेप्रिसिएशन माइनस करके टैक्स का फायदा लेके डेप्रिसिएशन ऐड कर दोगे, प्रेजेंट वैल्यू में 12% से खींच दोगे, और ये 250 नेगेटिव को लेना मत भूलना, ये आएगा आपका। फिर डेट के मामले में भी वही है, ये 150 आपको मिल रहा है, ये आपका इनफ्लो है, जो आपको जीरो ईयर में मिल रहा है नेपाली गवर्नमेंट से, ये लेना भूलोगे आप, देखना एग्जाम में, ये लेना मत भूलना। इंटरेस्ट को पुल किया और ये वन फिफ्टी को पुल किया, आपका पॉजिटिव इतना है, दोनों मिला के नेट इतना है, हम बोल देंगे प्रोजेक्ट इज वायबल, बस बात खत्म। ये क्वेश्चन भी मैंने करा दिया। तो सारे हैवी हैवी क्वेश्चन तो मैंने करा दिया, कुछ कुछ छोटे छोटे क्वेश्चन है वो भी अगर आप नहीं करोगे तो एग्जाम में शायद नहीं कर पाओगे, तो वो भी मैं आपको फटाफट से डिस्कस करवा देता हूँ। एक तो आपका ये फ्यूचर्स का हो गया मार्जिन से रिलेटेड क्वेश्चन, काफी सिंपल क्वेश्चन है, ये भी हम फटाफट से कर लेते हैं डेरिवेटिव्स का। देखो एकदम सिंपल है, पर एक बार दो मिनट देख लोगे तो एग्जाम में कर पाओगे। Price of March Nifty futures on a particular day was 9170, तो अभी 9170 है आपका। मिनिमम ट्रेडिंग लॉट आपका कितना है, 50 का मिनिमम प्रोडक्ट ट्रेडिंग लॉट है। अब यहाँ पर देखो, हम तो वहां पर क्या करते थे, स्टैंडर्ड डेविएशन का 3 टाइम्स लेते थे, म्यू लेते थे ना, एवरेज मीन और स्टैंडर्ड डेविएशन का 3 टाइम हम मार्जिन लेते थे, पर यहाँ पर ऐसा नहीं हो रहा है। यहाँ पर इन्होंने बोला 8% इनिशियल मार्जिन दिया, कोई डेविएशन स्टैंडर्ड डेविएशन वगैरह का वैल्यू नहीं दिया। तो हम क्या समझेंगे पता है, शुरुआत में जो वैल्यू है ना 9170 आपका निफ्टी फ्यूचर का रेट है, लॉट साइज 50 है, तो इसका सीधा 8% ये मान लेंगे मार्जिन है 36680, यानी यही हमारा मार्जिन होगा। और ये कैसे आया, 9170 इंटू 50 इंटू 8%, ये हमारा मार्जिन होगा। यानी हमारा मार्जिन कितना होगा, 36680 होगा। और इन्होंने 6% बोला मेंटेनेंस करना पड़ेगा आपको, कि 8% मार्जिन है, 6% मेंटेनेंस, मतलब 75% मेंटेनेंस आप डायरेक्टली भी निकाल लो, 36680 का 75% करोगे तो भी आएगा, और या फिर 9170 इंटू 50 इंटू 8 इंटू 6% ये आपका मेंटेनेंस करना है। यानी इस, इससे नीचे मार्जिन जाते आपको फिर से डिपॉजिट करना पड़ेगा, पैसा फिर से डिपॉजिट करना पड़ेगा। तो चलो शुरुआत में हमने 36680 मार्जिन डिपॉजिट कर दिया, हमारे मार्जिन में पैसा आ गया, दोनों मामलों में हमने डिपॉजिट किया। अब क्वेश्चन क्या पूछना चाहता है, वो बोलना चाहते हैं कि mark to market cash flow daily closing balance बताओ अगर इन्वेस्टर ने लॉन्ग पोजीशन लिया है और या फिर इन्वेस्टर ने शॉर्ट पोजीशन लिया है। लॉन्ग पोजीशन यानी बाई पोजीशन, शॉर्ट पोजीशन यानी सेल पोजीशन। तो यानी आप सोचो अगर कोई लॉन्ग पोजीशन लेगा ना तो 9170 के ऊपर जाने पर वो कमाएगा, अगर कोई शॉर्ट पोजीशन लेगा तो 9170 के नीचे जाने पर वो कमाएगा। तो दोनों मुद्दों पे हमें आंसर देना है यहाँ पर। तो आप देखो पहले लॉन्ग पोजीशन की बात कर लेते, पहले लॉन्ग पोजीशन की बात कर लेते, इतना हमने दिया। अब देखो 9170 था, 9380 हो गया, मतलब दाम बढ़ा तो लॉन्ग पोजीशन वाला कमा लेगा। कितना कमाएगा, दोनों का डिफरेंस इंटू 50 लॉट साइज है, तो 10,500 उसने कमा लिया, क्योंकि बढ़ा, बढ़ने पर कमा लिया, इतना कमाया तो उसका मार्जिन अब बढ़ के इतना हो गया। फिर आगे वापस से 9380 से 9520 अब फिर से बढ़ गया, तो बढ़ने पर वो फिर से कमा लिया, देखो फिर से कमा लिया उसने, जितना बढ़ा उतना कमाया, 7000 कमा के उसका मार्जिन और बढ़ गया। फिर वापस क्या हुआ, फिर पिटा, फिर 9520 से 9100 आया, पिट गया आपका, है ना। तो ये पिटेगा तो फिर बाद में इसका ये लॉस होगा, पर लॉस होने पर भी उतना लॉस नहीं हुआ कि आपका मेंटेनेंस के नीचे चला गया, क्योंकि वो तो ऐसे भी नहीं होगा, क्योंकि वो तभी होगा जब 9170 से नीचे जाएगा। अभी भी 91।
रुक जाओ, हाँ नहीं 9170 से नीचे तो गया, लेकिन आपका स्टिल जो हमारा 27510 उतना अभी भी है, यानी अभी भी देख सकते हो 54180 हमारा था, हमारा नुकसान हुआ है 21,000 का, यानी अभी भी 27510 से ज़्यादा ही है, तो हमें नहीं लाना अभी भी पैसा, तो हमारा इतना मार्जिन अकाउंट में इतना पैसा पड़ा हुआ है, अभी तक हमारा नीचे नहीं गया। अब क्या हुआ, आगे जाके और नुकसान हुआ और पिट गया, तो और नुकसान हुआ, नुकसान होके अब ये वैल्यू पता है कितना आ गया, 26180 आ गया, यानी मेंटेनेंस मार्जिन से नीचे चला गया। तो वंस मेंटेनेंस मार्जिन से नीचे जाएगा आपको पूरा का पूरा पैसा लाना पड़ेगा, इतना कि वापस से 36680 हो जाए। तो देखिए हमने 10,500 और लेके आए और हमने 36680 बना दिया, है ना। ये आपने आईसीआई का बुक में भी आपने किया हुआ है, यहाँ पर ऐसा में भी क्वेश्चन है। फिर वापस क्या हुआ, आगे आपका फायदा हुआ, तो फायदा होने पर आपका अल्टीमेटली ये आ गया। अब अगर आप मुझसे पूछोगे कि सर प्रॉफिट हुआ कि लॉस हुआ, वो तो हम डायरेक्टली कर सकते हैं। देखो लास्ट में कितना हुआ, 9140 हुआ लास्ट में, हमने 9170 में सौदा किया था, तो लास्ट में तो नुकसान ही हुआ है। 9170 में सौदा किया, अभी 9140 हो गया तो 30 गिरा है, इंडेक्स 30 से गिरा है, लॉट साइज 50 है, तो 30 इंटू 50 कितना हुआ 1500, तो 1500 को नुकसान है। तो ये देखिए 1500 का नुकसान है, पर इन्होंने कितना लंबा चौड़ा हिसाब किया भाई, सीधा बता दे 30 का नुकसान है इंटू 50 का लॉट साइज 1500, क्या जाएगा तेरा, इतना लंबा चौड़ा तो करने की कोई आवश्यकता ही नहीं थी, सीधा ही साफ मुझे पता चल रहा 1500 का नुकसान है। और दूसरा अगर मैं शॉर्ट पोजीशन वाले की बात करूँ तो उसका आंसर तो आप ऐसे ही कर लोगे, उल्टा होगा ठीक उसका। देखो इसका फायदा होगा तो इसका घाटा हो रहा है, इसका फायदा हो रहा है, देखो इसका घाटा हो रहा है, इसका घाटा हो रहा है तो इसका फायदा हो रहा है, इसका घाटा हो रहा है तो इसका फायदा हो रहा है, इसका फायदा हो रहा है तो इसका घाटा हो रहा है। और इधर ये आपका कॉल मनी ये दूसरे केस में लाएगा, जब इसका घाटा होगा तो उस हिसाब से इसका देखो इसका भी जब गिरेगा, जब जब घाटा होगा तो इसका गिरेगा, तो फर्स्ट केस में ही इसका गिर जा रहा है, 27510 से नीचे आ गया इसका, है ना, तो ये कॉल मनी लेके आ गया, तो ये ठीक उसका उल्टा ही हो गया आपका। और दोनों मामलों में तो आपका मेंटेनेंस मार्जिन तो 27510 रहेगा। बस ये ध्यान में रखना, शॉर्ट पोजीशन क्या पता है एग्जाम में आपसे पता है क्या कर ले, वो बोले सीधा शॉर्ट पोजीशन का आंसर पूछे, और आप ढंग से क्वेश्चन पढ़ोगे नहीं, आप सॉल्यूशन लॉन्ग पोजीशन वाला करके आ जाओगे। शॉर्ट पोजीशन में ध्यान रखना, जब गिरेगा तो फायदा होगा, बढ़ेगा तो नुकसान होगा, ये आपको ध्यान में रखना। और दूसरी चीज, अगर आप शॉर्ट पोजीशन लोगे 9170 में और 9140 हो गया तो शॉर्ट पोजीशन में गिरने पर तो फायदा होगा, 30 का फायदा इंटू 50, तो दूसरे वाले का देखो 15 रेट का फायदा होगा, यानी पहले वाले का 15 रेट का लॉस है तो दूसरे वाले का 15 रेट का फायदा है। सिंपल। अच्छा इन्होंने किया है और में किया हुआ इन्होंने एकदम सिंगल लाइन में, तो आप भी सिंगल लाइन में करो ना, इतना माथा पच्ची क्यों करना है। तो ये क्वेश्चन अब आप आराम से संभालोगे, बस आपको एक चीज यहाँ पर ध्यान देना है कि जब भी मेंटेनेंस मार्जिन से नीचे चला जाएगा आपको कॉल मनी लेके आना पड़ेगा पैसा, ये आप ध्यान में रखना बस। तो ये क्वेश्चन आपका बिल्कुल भी छूटेगा नहीं, आप आराम से कर लोगे, पूरा फुल मार्क्स सिक्योर कर लोगे यहाँ पर आप। तो यहाँ का नीचे का क्वेश्चन मैंने सारा करवा दिया। एक और क्वेश्चन है।
ये क्वेश्चन भी फटाफट से मैं गो थ्रू करवाता हूँ। देखो Ram holding shares of Reliance Industries Limited जिसका करंटली सेलिंग प्राइस है थाउजेंड रुपीज करके, he is expecting that this price will go further down, further ये नीचे जाएगा और इसलिए पता है ये क्या करना चाहता है, ये इसे बेचना चाहता है। Ram is interested in selling stock as he can not afford to lose more than five percent. अभी करंटली थाउजेंड है, ये फाइव परसेंट का नुकसान से ज़्यादा बियर नहीं कर सकता, यानी पचास रुपये से ज़्यादा का नुकसान ये बेयर नहीं कर सकता। इसने बोल दिया पचास रुपये से ज़्यादा का नुकसान ये बेयर नहीं कर सकता। Recommend a hedging strategy with option and so how this position will be protected. तो हम ये बोलेंगे इसे तो गिरने का डर है, तो डर से हेज करने के लिए तो ये तो पुट ऑप्शन लेगा, तो कॉल ऑप्शन तो कोई काम का ही नहीं, ये चार में से कोई ऑप्शन लेगा ये। तो देखो यहां पर अगर मैं बात करूं इसका, देखो थाउजेंड का सेलिंग प्राइस है, फाइव परसेंट तक ये गिरना बर्दाश्त कर लेगा, यानी नाइन फिफ्टी तक ये बर्दाश्त कर लेगा, नाइन फिफ्टी से नीचे बर्दाश्त नहीं करेगा। तो आप यहाँ पर क्या बोलोगे, हम अगर नाइन नाइन्टी के स्ट्राइक रेट में पुट ऑप्शन ले लें और नाइन नाइन्टी के स्ट्राइक रेट में पुट ऑप्शन लेंगे तो नाइन नाइन्टी से नीचे जाएगा तो हमें प्रॉब्लम नहीं है। तो नाइन नाइन्टी तक तो हमें सेफ्टी नहीं मिलेगा, पर नाइन नाइन्टी से नीचे हमें सेफ्टी मिल जाएगा। तो अगर मान लो नाइन नाइन्टी से नीचे गया तो हमें दिक्कत नहीं है, लेकिन हमारा कॉस्ट कितना लग जाएगा, एक तो हमारा स्टॉक का वैल्यू नाइन नाइन्टी हो जाएगा, यहाँ पर दस रुपये का नुकसान, और दूसरा पैंतीस रुपया प्रीमियम का नुकसान होगा, यानी टोटल लॉस फोर्टी फाइव का ही होगा हमारा। नाइन नाइन्टी भी हमें सूटेबल लग रहा है, पचास से कम का नुकसान होगा। अगर नाइन सेवेंटी की बात करोगे तो नाइन सेवेंटी के स्ट्राइक रेट पे लोगे आप, तो इधर तो तीस रुपये का गैप में तो नुकसान खुला है, पर नाइन सेवेंटी से नीचे प्रोटेक्शन मिल जाएगा पुट ऑप्शन में, और ट्वेंटी रुपीस हमारा प्रीमियम भी लगेगा, तो थर्टी प्लस ट्वेंटी इधर भी फिफ्टी है, तो ये भी कहीं ना कहीं आप बोलोगे सूटेबल है। फिर तीसरे वाले में अगर आप बोलोगे नाइन फिफ्टी जो है, तो नाइन फिफ्टी के स्ट्राइक प्राइस में अगर आप लोगे तो सीधा पचास रुपये तो खुला छोड़ दिया आपने, जो नुकसान हो सकता है आपका, उससे नीचे गिरेगा, और आठ रुपये का प्रीमियम का भी नुकसान है, तो फिफ्टी एट रुपीज़ का नुकसान हो गया। तो मेरा जब दिमाग पहले बोला तो मेरा दिमाग तो ये बोला कि इन दोनों में से कोई हेजिंग स्ट्रेटेजी करो, पर आईसीए ने सॉल्यूशन अलग दिया। उन्होंने ये बोला, उन्होंने इसको सूटेबल माना, उन्होंने बोला नाइन थर्टी को तो सूटेबल मानेंगे नहीं। वो क्या बोल रहे हैं, वो बोल रहे हैं कि जबकि फाइव परसेंट तक ये बर्दाश्त करेगा, तो ये बोलना चाहते हैं कि नाइन फिफ्टी का स्ट्राइक रेट में आप क्या करो, पुट ऑप्शन लो, आपका आठ रुपये का प्रीमियम ही देना पड़ेगा। तो हालांकि आपका फिर पता है गैप कितना आएगा, नाइन फोर्टी टू तक का आपका ओपन है देखा जाए तो, क्योंकि नाइन फिफ्टी तक तो आपका ओपन पड़ा हुआ है, उससे नीचे भी जाएगा तो आठ रुपये तो आपका ऐसे भी प्रीमियम लग ही जाएगा ना। तो अगर नाइन फिफ्टी भी हुआ आपका तो ऐसा सिचुएशन में भी आपका फिफ्टी एट रुपीज़ का नुकसान है, आपका नाइन फोर्टी टू का ही प्राइस बनेगा, क्योंकि पचास रुपया खुला छोड़ दिया है और आपका आठ रुपया प्रीमियम भी गया आपका, तो फिफ्टी एट रुपीज़ का नुकसान है। तो इनके हिसाब से नाइन फोर्टी टू बन रहा है नेट पे, और ये उसी को ही ज़्यादा तवज्जो दे रहे, उस हिसाब से इन्होंने सोल्यूशन रखा नाइन फोर्टी टू, जो कि मुझे हजम नहीं हुआ। हाँ एक चीज़ मुझे अच्छा लगा, ये ऐसा बोल सकते हैं कि अननेसेसरीली हम प्रीमियम ज़्यादा क्यों लगाएं, क्या पता हमारा बाद में भाव बढ़ जाए, बाद में हम तो सोच रहे गिरेगा, क्या पता गिरे ना बढ़ जाए, तो हमारा प्रीमियम तो कम से कम आठ रुपये लग रहे हैं यहाँ पर। तो इस हिसाब से इनका आंसर जो है वो बोल रहा है कि नाइन फिफ्टी के स्ट्राइक रेट में आप प्रीमियम आठ रुपये देखिए पुट ऑप्शन ले लो। तो मैं नहीं कहूँगा हंड्रेड परसेंट ये गलत है, ये अपनी जगह पे सही है, मैं भी अपनी जगह पे सही था।
तो आप इसका बस एक बार सॉल्यूशन रीड कर लीजिएगा, बस बात खत्म। टेलीग्राम में मैंने पीडीएफ शेयर कर दिया, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, टेलीग्राम के थ्रू आप ये पीडीएफ आपको मिल जाएगा यहाँ पर। तो ये बस आप क्वेश्चन एक बार आईसीआई का तरीका वाला गो थ्रू कर लीजिएगा, तभी आप एग्जाम में कर पाओगे। तो मैंने आपको आई थिंक सारे क्वेश्चन करवा दी, एक क्वेश्चन और बचा हुआ आई थिंक, वो भी फटाफट करवा देता हूँ। इधर के सारे क्वेश्चन हो गए। अब आप देखोगे ना RTP MTP खोल के देखना, बाकी सारे बुक के क्वेश्चन है, जो भी मुझे लगा बुक के क्वेश्चन ही वो सारे मैंने करवा दिया आपको। अब एक और क्वेश्चन बचा हुआ है, बस आपका आरटीपी का एक क्वेश्चन बचा हुआ है, बस ही कमर्शियल पेपर का एक क्वेश्चन बचा हुआ है, ये कराना, बस बात खत्म, उसके बाद कुछ भी नहीं है। चलो, from the following information compute the effective rate of interest per annum. Effective rate of interest पूछा गया है, as well as the total cost of the funds to Nirmal limited which is planning a commercial paper issue. तो देखो इशू प्राइस 487750 है, फेस वैल्यू 5 लाख है, मैच्योरिटी पीरियड 3 महीने का है। मतलब आज कमर्शियल पेपर को 487750 में बेचा जाएगा और मैच्योरिटी में रिडम्पशन किया जाएगा 5 लाख में। तो कोई भी अगर ये कमर्शियल पेपर खरीदेगा तो इतने दाम में खरीदेगा और बाद में उसको 5 लाख रुपीस मिलेगा, तो वो कमाएगा कितना, 12250 वो कमाएगा। कितना लगा के 487750 लगा के कमाएगा, इंटू 100 करेंगे तो परसेंटेज आ जाएगा। तो जो परसेंटेज आएगा वो 3 महीने का आएगा, क्योंकि ये 3 महीने का ही है। ये देखो मैच्योरिटी पीरियड 3 महीने का ही है। तो हम तो पर एनम करते हैं, तो इन हमने पर एनम करने के लिए ट्वेल्व बाय थ्री कर दिया, हमारा पर एनम 10.046 आया, राउंड ऑफ करके 10.05% ले लिया हमने। अब आईसीआई ने क्या किया पता है, इसको कंपाउंडिंग भी एनुअली निकाला, इस तरीके से किया। और इसके लिए इन्होंने क्या किया, पहले तो पर एनम किया, फिर इन्होंने क्या किया डिवाइड बाय 4 करके 3 महीने का लेके पावर 4 लगा के इफेक्टिव इंटरेस्ट रेट निकाला। यानी ये 10.05% पर एनम तो है, ये कंपाउंडेड 3 मंथ्स है। इन्होंने पर एनम कंपाउंडेड एनुअली निकाला। हालांकि बाकी क्वेश्चंस में मैंने ऐसा देखा नहीं करते, पर चलो आप भी एग्जाम में ऐसे ही कर देना। इफेक्टिव इंटरेस्ट रेट भी कहीं ना कहीं ही होता है, पर एनम इफेक्टिव अगर ये पूछना चाहते तो। तो आपको यहाँ पर इतना लंबा चौड़ा खींचने का क्यों जरूरत है आईसीआई को? आईसीआई सीधा ऐसा भी कर सकता था, वो बोलता 12250 कमाया जाएगा, 487750 इंटू 100, इससे आपका डायरेक्टली 3 महीने का आएगा। 12250 00 divided 487750 directly आपका 3 महीने का आएगा 2.5115 परसेंटेज। ये 3 महीने का आया है ना, ये 3 मंथ्स का आया। तो आप क्या करो, अभी आप 1 पे आप प्लस 2.5115% ये आप 4 बार लगा तो आपका कंपाउंडेड एनुअली आ जाएगा। 4 बार आप लगाओगे ना, क्योंकि 3 महीने का 12 महीने का चाहिए, तो हम क्या करेंगे 1 plus two point five double one five percentage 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 कर दिया, ये आ गया इलेवन पॉइंट।
Sorry one point one zero four three, ये आ गया one point one zero four three आ गया, यानी ten point four three percentage आ गया आपका। Ten point four three zero आ रहा है, इनका ten point four three five आ रहा है, क्योंकि पहले इन्होंने राउंड ऑफ किया फिर उसको डिवाइड किया, तो सेंस ही नहीं बनता। मतलब कहने का मतलब है आपने ट्वेल्व बाय थ्री क्यों किया, पहले पर एनम में ले जा रहे हो, फिर डिवाइड बाय फोर करके फिर पावर लगा रहे हो, इससे अच्छा सीधा इस पे लगा देते या फिर ऐसे one point zero two five double one five to the power four लगाने से भी आपका आंसर आ जाता। आप लॉन्ग कट ये मैंने ईजी वे में समझाया, तो चलो ठीक है, जो भी है आप क्या करोगे, ये रेट जो आप निकालोगे ये पर एनम कंपाउंडेड एनुअली निकालोगे इफेक्टिव वाला, ठीक है। अब इशू एक्सपेंसेस भी लग रहा है point five one five percent तीन महीने का, तो पूरे साल भर का पॉइंट सिक्स जीरो परसेंट हो गया। रेटिंग चार्जेस ये तो पर एनम ही है, तो पर एनम इतना ही रहेगा, ये तीन महीने का तो पॉइंट एट जीरो परसेंट बारह महीने का हो गया। तो ये सारा हम ऐड कर देंगे तो टोटल कॉस्ट ऑफ फंड्स आ जाएगा। तो देखो इफेक्टिव इंटरेस्ट रेट इन्होंने कंपाउंडेड एनुअली वाला लिया, ध्यान रखना, और फिर बाद में इन्होंने point six zero, point five five, point eight zero करके total cost of funds to the company निकाल दिया, बस बात खत्म, है ना। तो ये सारा इन्होंने निकाला। बाकी अगर हम बात करें तो इशू एक्सपेंस भी कहीं ना कहीं आपका इंटरेस्ट से रिलेटेड ही होता है, ओवरऑल इफेक्टिव इंटरेस्ट रेट का हिस्सा बनता है। तो यहाँ पर कंपाउंडिंग नहीं किया गया, सिर्फ कंपाउंडिंग किया गया ऊपर वाले रेट पे। तो अब उपाय नहीं, मैंने आईसीआई के हिसाब से आपको समझाया क्योंकि कल ही आपका एग्जाम है, तो अब आईसीआई के ओरिएंटेड में रखो। आप क्या करोगे, जो इफेक्टिव इंटरेस्ट रेट आप निकालोगे ऐसे, वो तो आप कंपाउंडेड एनुअली निकाल देना, ठीक है, ये आप निकाल दोगे इस तरीके से, आपका निकल के आ जाएगा ये वाला रेट। फिर आप ये वाला point six zero percent, point five five, point eight zero percent आप ऐड कर देना, cost of funds to the company आ जाएगा, बस बात खत्म। बाकी सारा क्वेश्चन अगर आप देखोगे एमटीपी को उठा के, बाकी सारा का सारा क्वेश्चन आपको बुक का ही दिखेगा और कुछ भी बचा हुआ नहीं है। ये यूएसडी बाय सीएचएफ कल आज मैंने फॉरेक्स करवाया था तभी मैंने आपको बताया था, ये क्वेश्चन आप कर लीजिएगा। तो I hope आपने यूएसडी बाय सीएचएफ वाला क्वेश्चन आपने कर लिया होगा। ये इंदिरा लिमिटेड वाला, इंदिरा ऐसे फंड वाला क्वेश्चन है, है ना, ये वाला क्वेश्चन भी बुक में है हमारा। बाकी सारे ये वाला मैंने करवा दिया, ये भी आपका बुक में है, I think corporate valuation के अंदर है या फिर मर्जर या कॉर्पोरेट वैल्यूएशन के अंदर है, ये भी है आपका बुक में। ये वाला क्वेश्चन मैं आपको बता दूं इंपॉर्टेंट है, और ये वाला क्वेश्चन के लिए मुझे आपको बताना, अगर आप हो तो सुन लो फटाफट से, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। ये RTP I think May 2020 है, मैंने आज टेलीग्राम में भी इसका लिंक शेयर किया था, ये मैं अभी यूट्यूब में भी डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दूंगा। एंड जो मैंने तीन चार क्वेश्चन को डिस्कस किया था उसमें सबसे पहले मैंने ये डिस्कस किया था stock lending scheme, Pratik Jagati मारोगे मिल जाएगा, ये वाला क्वेश्चन जरूर से कीजिएगा। मैंने इस वीडियो में ये क्वेश्चन नहीं करा है क्योंकि मेरा ऑलरेडी इसका वीडियो बनाया हुआ है, तो ये वाला क्वेश्चन भी आप जरूर से करना, छोड़ना मत, ध्यान रखना। स्टॉक लेंडिंग स्कीम वाला क्वेश्चन डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, अभी नहीं है, वीडियो खत्म होते दे दूंगा मैं, और आपको टेलीग्राम में तो मिल ही जाएगा अभी, टेलीग्राम में आज ही मैंने शेयर किया है। बाकी ये सारे क्वेश्चन मैंने करवा दिए। ये आपका म्यूचुअल फंड का बुक का क्वेश्चन है, ये भी आपका पोर्टफोलियो का बुक का क्वेश्चन, ये आपका इंटरेस्ट रेट रिस्क मैनेजमेंट का बुक का क्वेश्चन है। ये सब मैंने रिवीजन वीडियो में करा है, पोर्टफोलियो के रिवीजन वीडियो में ये करवाया हुआ है।
म्यूचुअल फंड के रिवीजन में ये सब करवाया, सारे मैंने रिवीजन वीडियो में करवाया हुआ ऑलरेडी आप लोगों को। ये वाला क्वेश्चन तो आ चुका है शायद आई थिंक, ये वाला भी आपका डेरिवेटिव्स एंड पोर्टफोलियो, डेरिवेटिव्स का रिवीजन वीडियो में ये वाला क्वेश्चन भी करवाया हुआ है मैंने, और ये क्वेश्चन तो अभी हमने कर ही लिया। तो ऑलमोस्ट सारे क्वेश्चन बाकी, और एक एमटीपी उसका भी हमने कर लिया। ये वाला, इसका तो सारा बुक में ही क्वेश्चन, सारा का सारा बुक का ही क्वेश्चन है, सारा मैंने कट किया हुआ है ना। ये वाला एक क्वेश्चन हमने कर लिया था, ये सब आपका बुक का क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन मैंने अभी करवा दिया आपको। ये भी बुक का क्वेश्चन है आपका, ये आपको म्यूचुअल फंड का याद होगा, ओपनिंग एनएवी, आप ओपन एंडेड जो आपका क्लोज एंडेड ओपन एंडेड जो स्कीम था ना, ओपनिंग एनएवी वाला क्वेश्चन, ये मैंने म्यूचुअल फंड के रिवीजन वीडियो में भी अच्छे से करवाया है, आई थिंक आपने कर लिया होगा। ये पोर्टफोलियो का बुक का क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन भी आपका मैंने क्लास में करवाया है, मुझे याद नहीं है, एंड अगर आपको करना होगा तो बताना, मैं इसका वीडियो शेयर कर दूंगा। स्वैपिंग वाला ऐसा क्वेश्चन आपने करा होगा, ऑब्वियसली बात, अपने क्लास में किसी का भी क्लास लिया हो तो आपने करा होगा ये क्वेश्चन ऑलरेडी, पहले से है ये क्वेश्चन। फिर बाद में ये तो सिंपल सा क्वेश्चन है मर्जर वाला, ये हमने छोड़ा होगा तो अलग बात है, ये वाला आप देख लीजिएगा एक बार, एक ऐसा क्वेश्चन आप कर लोगे, आपके बुक में है मर्जर के बुक में, और ये क्वेश्चन तो मैंने करवा दिया। आरटीपी का देखने की जरूरत नहीं, एक ही क्वेश्चन था वो मैंने फर्स्ट वाला क्वेश्चन जो था वो मैंने करवा दिया, बाकी सारे बुक के क्वेश्चन है। तो ये वीडियो देखने के बाद आप मेक श्योर हो सकते हो कि आपने RTP MTP May 2023 के अटेम्प्ट वाला आपने पूरा कर लिया है, और हमने समय कितना लगा, एक घंटा भी नहीं लगा, वन आवर से भी कम टाइम में हमने पूरा का पूरा खत्म कर लिया है। तो आई होप अब आपको थोड़ा सा कॉन्फिडेंस आ रहा होगा कि RTP MTP at least हमने सल्टा लिया अच्छे से, है ना, डन। तो अभी ऐसा मत बोलो राहुल जी की मन नहीं लग रहा पढ़ने का, ऐसा मत करो, अभी पढ़ाई कर लो, आप कुछ दिन पढ़ लो, उसके बाद तो मत पढ़ना, है ना। अभी ऐसा होता है एग्जाम टाइम में होता है, हम बहुत दिन से पढ़ पढ़ के इतना फ्रस्ट्रेटेड हो जाते हैं कि एग्जाम टाइम में मन नहीं करता पढ़ने, पर ऐसा मत करो। अभी आप कुछ दिन की बात है, ये सोचते हुए मन को बहलाओ और थोड़ा सा मोटिवेटेड रहो कि अगर अभी नहीं पढ़ा तो और छः महीना पढ़ना पड़ेगा, फिर अगले अटेम्प्ट में भी यही हाल होगा, बोलोगे मन नहीं कर रहा, मन नहीं कर रहा, तो कितनी बार कायर की तरह पीछे भागोगे, है ना। तो बेटर है कि मन लगो या ना लगो, अभी आपके पास कोई दूसरा चारा नहीं, आपको पढ़ना ही पड़ेगा, और आपको पढ़ना है, आप पढ़ाई करो, सीधे सी बात है। और दूसरे चीज़ के बारे में सोचो ही मत, ये सोचो ये आखिरी अटैम्प्ट है, जितना इतने दिनों में नहीं पढ़ा उतना अभी पढ़ लेंगे, रात काली करके पढ़ लेंगे, कम सो लेंगे थोड़ा, हम पढ़ाई कर लेंगे अच्छे से और एग्जाम अच्छे से दे के निकाल लेते हैं, फिर टेंशन फ्री लाइफ रहेगी, हम अपना आगे के बारे में, आगे का फ्यूचर को ब्राइट करने का सोचेंगे। चलो आई थिंक ये वाला अच्छे से हो गया आपका, and all the very best. आप अच्छे से पढ़ाई कीजिए, जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके कवर कीजिए, एंड वही सब कुछ कवर करके जाइए, कोशिश कीजिए कि कोई भी चैप्टर आपका छूटे ना, क्योंकि जो आप छोड़ोगे वहीं से पूछ लिया जाएगा, क्या पता। चलो thank you so much everyone.